बड़ों को प्रणाम, बच्चों को प्यार, आप सबको नमस्कार। जय हिंद साथियों, मैं आर के नायक आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं इस polity की वीडियो श्रृंखला में। तो साथियों, आज हम भारतीय राज व्यवस्था यानी Indian Polity का जो अगला महत्वपूर्ण भाग देखने वाले हैं। इसमें साथियों हम भारतीय राज व्यवस्था से संबंधित कौन कौन से महत्वपूर्ण टॉपिक कवर करेंगे वो मैं जानकारी दे देता हूं। इसमें साथियों 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से संबंधित हम संपूर्ण जानकारी लेने वाले हैं। इससे पहले साथियों आपने इससे पहले वाला वीडियो अगर नहीं देखा है तो उसे ज़रूर देख लेना, और उस वीडियो के बाद अब तक हमने जितने भी वीडियो अपलोड किए हैं अगर उनका आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, ताकि हम आपको हमारे Telegram Channel और WhatsApp Group जो अलग-अलग हमने बना रखे हैं उनमें आपको जोड़ करके आप तक स्टडी मटेरियल पहुंचा सकें। अब साथियों आज के इस वीडियो में हम कौन-कौन सी महत्वपूर्ण जानकारी लेने वाले हैं वो हम यहाँ पर देख लेते हैं। तो सबसे पहले साथियों ये जो श्रृंखला चल रही है Indian Polity की, तो इसमें हम भारतीय राज व्यवस्था जिस जिस एग्जाम में या फिर जिस जिस एग्जाम के अंदर क्या है सिलेबस में भारतीय संविधान से संबंधित या फिर Indian Polity से संबंधित अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो उन सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए ये जो हमारी सीरीज है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण और उपयोगी साबित होगी। इस सीरीज में हमने साथियों भारतीय राज व्यवस्था Indian Polity को, भारतीय संविधान को बहुत ही अच्छे तरीके से और आसान और सरल भाषा में कवर किया है। यहाँ पर आप जो पुस्तक देख पा रहे हो NCERT कक्षा 6 से लेकर 12 तक, प्लस जो एडवांस पुस्तक जितने भी है वर्तमान समय की भारत में जो भरोसेमंद पुस्तकें हैं उन सब का यहाँ पर सार आपको मिलने वाला है इस वीडियो श्रृंखला के माध्यम से। अब साथियों आप यहाँ पर इस भारतीय संविधान से संबंधित जितनी भी पुस्तक महत्वपूर्ण है उसके लिए बुक रिव्यू 2022 वीडियो देख लीजिए, उसमें भारतीय संविधान से संबंधित प्रत्येक पुस्तक का जिक्र किया है और उसका रिव्यू मेरे द्वारा किया जा चुका है। तो उनमें से अगर किसी पुस्तक का आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Telegram Channel से जुड़ें और कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो साथियों आज हम जानकारी लेंगे 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट। अब साथियों रेगुलेटिंग जो एक्ट है 1773 का, इसका हमारे संविधान पर क्या प्रभाव रहा। नंबर एक बात, 1773 में ही रेगुलेटिंग एक्ट क्यों आया, उसके बाद इस एक्ट को लाने के पीछे क्या महत्वपूर्ण उनका योजना रहा है और हमारे संविधान के विकास में इसका क्या योगदान रहा, वो पूरी जानकारी हम लेंगे। सबसे पहले साथियों आप यहाँ पर देखेंगे कि 1773 का जो रेगुलेटिंग एक्ट है इसका भारत के संविधान पर क्या प्रभाव पड़ा वो भी जानकारी लेंगे और इसकी जरूरत क्यों रही। सबसे पहले अगर कोई भी कानून बनाया जाता है तो उस कानून के पीछे कुछ न कुछ रीजन होता है, क्यों आता है। जैसे मान लो अभी सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग जो एक्ट आया था, किस लिए आया था वो मैं आपको यहाँ पर जानकारी देता हूँ साथियों कि ईस्ट इंडिया कंपनी के जो कर्मचारी थे वो भ्रष्ट हो चुके थे। सोलह सौ ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी आई, लेकिन उसके बाद में उन्होंने क्या किया, सत्रह सौ तिहत्तर में जाकर के रेगुलेटिंग एक्ट लाया। यानी इतने लंबे समय तक सोलह सौ से लेकर के साथियों सत्रह सौ तिहत्तर तक उन्होंने भारत में अच्छी खासी लूटपाट मचाई और यहाँ पर जो कर्मचारी थे उस कंपनी के, उन्होंने भारत से बहुत सारा धन ले जा करके और इंग्लैंड के अंदर क्या है, ब्रिटेन में अपने ऐशो आराम से राजा की तरह जिंदगी जीते थे। तब वहाँ के लोगों को थोड़ा डाउट हुआ कि यार ये क्या करते हैं लोग, भारत में कुछ समय के लिए जाते हैं और वहाँ से इतना धन ला करके और मौज मना रहे हैं, क्या चक्कर है। तो ये चीज़ जब संविधान, जो ब्रिटेन का जो संविधान था उसकी संसद थी या फिर जो ब्रिटिश ये महारानी थी, उसको जब ये बात का पता चला कि जो इंडिया के अंदर कंपनी के कर्मचारी है वो तो हमसे भी ज़्यादा ऐशो आराम कर रहे हैं, ऐसा क्यों? तो उनको क्या लगा, थोड़ा डाउट हुआ कि कुछ ना कुछ गलत हो रहा है हमारे साथ, या फिर वहाँ भारत से ये क्या लेके आ रहे हैं कि इतना मौज मस्ती मना रहे हैं। तो उसी को देखते हुए साथियों क्या है, जो कंपनी के कर्मचारी थे उनकी गलत हरकतों के कारण कंपनी को हुए नुकसान का रिपोर्ट देने के लिए सत्रह सौ बहत्तर में लॉर्ड नॉर्थ द्वारा क्या है साथियों यहाँ पर गठित एक गुप्त समिति के प्रतिवेदन यानी रिपोर्ट पर सत्रह सौ तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया। अब साथियों हुआ क्या था, कंपनी के कर्मचारी भ्रष्ट हो चुके थे, ईमानदारी नाम की कोई चीज नहीं थी और जितना भी माल पानी आता वो कंपनी को बाद में देते और अपनी पॉकेट को पहले भरते। जैसा कि आपने देखा होगा कि बहुत सारे भारत में भी घोटाले वगैरह होते रहते हैं समय समय पे, तो आज भी उन्हीं अंग्रेजों की देन है जिसकी वजह से क्या हुआ, वर्तमान समय का भी इंडिया में बहुत सारे लोग ऐसे भ्रष्टाचारी बैठे हैं जो कि इंडिया का धन लूट करके विदेश में जाकर बैठ जाते हैं। तो ये चीज़ें हैं ना साथियों बहुत ही गलत है, लेकिन क्या किया जा सकता है, किसी के दिमाग को हम कुछ भी नहीं पढ़ सकते कि इसके दिमाग में क्या चल रहा है। लेकिन साथियों आपका काम है एग्जाम की तैयारी करना, आप पढ़ते रहिए, अच्छे से रिवीजन कीजिए और हम जो नोट्स आप तक दे रहे हैं उनका रिवीजन बार बार करते रहिए। तो साथियों ईस्ट इंडिया कंपनी को क्या हुआ, घाटा होने लगा या फिर नुकसान होने लगा। क्यों नुकसान होने लगा? क्योंकि कंपनी के जो कर्मचारी थे उन्होंने क्या किया, अपनी पॉकेट अपना पेट भरना शुरू कर दिया और कंपनी लॉस में गई। जब लॉस में जाने लगी तब जो वहाँ की संसद थी या फिर ब्रिटेन की जो महारानी थी, उसने सोचा कि यार कंपनी घाटे में है और कंपनी के कर्मचारी फायदे में है, इसका मतलब कुछ ना कुछ गड़बड़ है, दाल में काला जरूर है। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, एक साल पहले यानी उन्नीस सौ ये सत्रह सौ बहत्तर के अंदर क्या किया जाता है, एक गुप्त समिति का गठित किया जाता है। और वो गठित समिति जो थी उसने क्या किया, उनको बताया कि भाई ऐसी ऐसी बात है, आप कंपनी के जो कर्मचारी है इन पर कुछ प्रतिबंध लगाइए या फिर उनको कुछ मतलब इस तरीके के नियम बनाइए ताकि ये जो कंपनी का नुकसान है उसकी भरपाई हो सके। तब उन्होंने क्या किया, सत्रह सौ तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया था। इसके कुछ प्रमुख प्रावधान थे, उनको भी हम देख लेते हैं यहाँ पर कि इसके प्रमुख प्रावधान क्या-क्या थे। तो सबसे पहले साथियों यहाँ पर आप देखेंगे नंबर एक पर कंपनी के जो डायरेक्टर थे, जितने भी डायरेक्टर थे उनको क्या किया, ब्रिटिश संसद ने कंपनी के राजस्व, दीवानी एवं सैन्य प्रशासन से संबंधित जो भी मामले थे उन मामलों से अवगत कराने का निर्देश दे दिया। अब हुआ क्या, कंपनी के जो भी डायरेक्टर थे या फिर जो कर्मचारी थे, जो कंपनी के मालिक बन के यहाँ पर आए थे, उनको बोला कि भाई आप एक काम कीजिए, हमें भारत में जो भी राजस्व आपके पास आ रहा है, दीवानी जो मामले हैं या फिर जो सैन्य प्रशासन से संबंधित जितने भी मामले हैं, आप उसकी जानकारी अपने पास दबा कर नहीं रखोगे और बल्कि आप हमारे संसद में जो भी है उनको जानकारी पूरी दोगे। तब जाकर के उन्होंने क्या किया, ये प्रावधान किया सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में। और उसके बाद में साथियों इस अधिनियम के प्रावधानों के अंतर्गत क्या कर दिया जाता है, एक साल बाद यानी सत्रह सौ तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट आता है और एक साल बाद सत्रह सौ चौहत्तर में कलकत्ता में एक सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हो जाती है। अब साथियों देखो, हमारे संविधान को पढ़ते समय हम क्या पढ़ेंगे, न्याय व्यवस्था पढ़ेंगे। इसमें हम सुप्रीम कोर्ट भी पढ़ेंगे, हाई कोर्ट भी पढ़ेंगे। तो अब साथियों यहाँ पर एक न्याय व्यवस्था की स्थापना सत्रह सौ चौहत्तर में हो जाती है। तो इससे संबंधित क्वेश्चन जो एमसीक्यूज आप इस वीडियो श्रृंखला के पूरी होने के बाद जब सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट और ये जो सुप्रीम कोर्ट है इसकी स्थापना से संबंधित अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। रिवीजन अभी करते रहिए और एमसीक्यूज प्रैक्टिस के लिए आपको मैं ये वीडियो श्रृंखला कंप्लीट होने के बाद दे दूंगा। अब साथियों आप यहाँ पर देखिए, इस न्यायालय में प्राथमिक तथा अपील के अधिकार की अनुमति थी। यानी यहाँ पर क्या है, जो भी आपकी समस्या है उसकी आप अपील कर सकते हो। बाकी सर्वसरा सर्वा यहाँ पर ये सुप्रीम कोर्ट नहीं था।
यानी ये जो न्यायालय था वो सर्व सर्वा नहीं था, क्योंकि उस समय जो इंग्लैंड में जो न्याय व्यवस्था थी वो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण थी। यहाँ पर सिर्फ नाम मात्र का एक न्यायालय स्थापित कर दिया गया था कि भाई कोई समस्या है तो आप यहाँ पर बता सकते हो। उसके बाद में साथियों यहाँ पर आप देखेंगे कि इस न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश तथा तीन अन्य न्यायाधीश थे। अब साथियों ये तो उस समय की बात है कि उस समय एक ही न्यायाधीश था और तीन अन्य न्यायाधीश थे। अब साथियों इसी सीरीज में आपको मिलेगा कि वर्तमान समय में भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है और अन्य न्यायाधीश कितने हैं और इनका प्रावधान कब कब किया गया है। यानी प्रावधान का मतलब है यहाँ पर कि इनकी संख्या अगर तीन अन्य न्यायाधीश और एक मुख्य न्यायाधीश से ज़्यादा बढ़ाई गई तो कब कब बढ़ाई गई, क्यों बढ़ाई गई, क्या इसकी जरूरत रही और भारत के संविधान के किस संशोधन के द्वारा इनकी संख्या बढ़ाई गई, वो पूरी जानकारी मैं आपको इसी वीडियो श्रृंखला के माध्यम से देने वाला हूं। उसके बाद में साथियों आपके दिमाग में एक क्वेश्चन जरूर आना चाहिए कि अगर ये पहला न्यायालय बना तो उसमें जो एक मुख्य न्यायाधीश था वो कौन था। तो यहाँ पर साथियों हम बता देते हैं आपको कि इस न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश सर एलिजा इम्पे थे, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो। तो साथियों ये ईस्ट इंडिया कंपनी का सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट था, उससे संबंधित संपूर्ण जानकारी है। और पीडीएफ जब आप रिवीजन करोगे, जैसी पीडीएफ मैं आपको यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ जो स्क्रीन पे आप देख पा रहे हो, यही सेम पीपीटी के रूप में आपको मिल जाएगी, तो वो देख लीजिए। अब साथियों चलते हैं सेकंड स्टेप पे। तो यहाँ पर क्या होता है, बंगाल में एक प्रशासनिक मंडल गठित किया जाता है। अब बंगाल में क्या किया जाता है, एक प्रशासनिक मंडल गठित कर दिया जाता है सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट से, या फिर उसके जो प्रावधान थे उसके माध्यम से, जिसमें गवर्नर जनरल तथा चार पार्षद नियुक्त किए गए। अब साथियों अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि बंगाल में जो प्रशासक मंडल गठित किया गया था उसमें गवर्नर के साथ चार या फिर अन्य कितने पार्षद की नियुक्ति की गई थी, तो वो भी आपका क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए। मतलब इस प्रकार का कोई भी क्वेश्चन अगर पूछ लिया जाए तो। ये पार्षद क्या करते थे साथियों, सैन्य तथा नागरिक प्रशासन से संबंधित थे तथा निर्णय बहुमत के आधार पर लेते थे। अब साथियों जैसे मान लो चार पार्षद है, इनमें से तीन ने बोला गवर्नर जनरल को कि ये काम होना चाहिए, तो एक की नहीं चलेगी, वहां पे बहुमत की चलेगी। और वर्तमान समय में भी आप ऐसा ही देखते हो साथियों, भारतीय न्याय व्यवस्था में अगर जैसे मान लो कोई भी निर्णय लिया जाता है तो वो क्या है, बहुमत के आधार पर लिया जाता है। उसके बाद साथियों आप यहाँ पर देखेंगे कानून बनाने का अधिकार किसको था, गवर्नर जनरल सहित उसकी जो परिषद थी उसको दे दिया गया। उसके बाद में देखेंगे साथियों, लेकिन इन कानूनों को लागू करने से पहले भारत सचिव से अनुमति प्राप्त करना अनिवार्य था। अब साथियों ये कौन सा जीव है, भारत सचिव। अब साथियों ये भारत सचिव नाम का एक पद बनाया गया। कहां पर बनाया गया था? ये बनाया गया था साथियों ब्रिटेन के अंदर। भारत में जो भी कंपनी के ये जो गवर्नर जनरल और पार्षद वगैरह जो भी निर्णय लेंगे, लेकिन उस कानून को लागू करने से पहले या फिर उस निर्णय को यहाँ भारत में थोपने से पहले एक अपने से ऊपर जो कि भारत सचिव के नाम से जो ब्रिटिश संसद में पद बनाया गया था, उस पद पर एक कोई ना कोई व्यक्ति था, उस व्यक्ति से परमिशन लेकर के ही भारत में कुछ कर सकते थे। और उस भारत सचिव का वहां पर संसद में क्या था, उसने जो कानून बनाया, जो भारत में रहने वाले गवर्नर जनरल और इन लोगों ने जो कानून बनाया, उसकी जानकारी ये किसको देते थे, भारत सचिव को। भारत सचिव किसको देता था, वो अपना पिटारा पूरा खोलता था ब्रिटिश संसद में कि भारत में ये नियम और कानून अब ईस्ट इंडिया कंपनी और ये जो गवर्नर जनरल वगैरह ये लागू कर रहे हैं। तो वहां पर क्या होता था, भारत सचिव को वहां की जो संसद थी वो बोलती ठीक है भाई ये बढ़िया है, तो ऐसा अगर वो बोल दिया तो यहाँ पर क्या है, वही कानून लागू हो जाता था। तो यहाँ पर साथियों आपने देख लिया कि भारत सचिव से अनुमति लेना अनिवार्य था। अब साथियों इस चीज को मैं आपको एक और एग्जाम्पल दे करके समझाना चाहता हूँ। जैसे मान लो वर्तमान समय में लोकसभा राज्यसभा से कोई बिल पारित हो गया, राष्ट्रपति के पास गया, राष्ट्रपति ने देखा कि इससे देश में असहमति या कुछ गड़बड़ी का अंदेशा उसको लगता है, तो वो क्या करता है, उसको रोक देता है, या फिर जैसे वीटो पावर अपना है उसका इस्तेमाल राष्ट्रपति कर लेता है। उसी प्रकार क्या होता था, भारत सचिव से अगर अनुमति नहीं ली तब तो वो भारत सचिव बोलेगा भाई ये कानून आपने किस आधार पर बनाया। जैसे आपने अभी ताज़ा ताज़ा घटनाएं जो घट रही है, आपने देखा होगा किसान आंदोलन चल रहे हैं या कुछ भी हो रही है घटनाएं, तो उसमें जो विधेयक थे कि भाई कृषि कानून की जरूरत अगर किसानों को नहीं है तो आप इसको जरूरी है क्या कि जबरदस्ती इन पर थोपना है आपको बना करके कानून। तो ऐसी स्थिति में क्या है साथियों, उस कानून को निरस्त किया जा सकता है। तो इस प्रकार के आपने देखे। और अब साथियों इससे संबंधित कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी लेते हैं जो कि भारतीय संविधान से संबंधित है। हम रेगुलेटिंग एक्ट 1773, अब साथियों 1773 से संबंधित अगर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए तो आपका गलत नहीं होना चाहिए। चलते हैं साथियों तीसरे पार्ट पे। इसमें क्या हुआ, इसमें साथियों बंगाल का जो गवर्नर था उसको क्या है, बंगाल का गवर्नर जनरल नाम दे दिया गया। अब साथियों आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि बंगाल का गवर्नर जनरल प्रथम कौन था, तो सबसे पहले साथियों मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ कि वारेन हेस्टिंग्स जो था वो बंगाल का पहला गवर्नर जनरल बनाया गया था। अब आपसे पूछे कि बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल किस अधिनियम के द्वारा बना था या फिर किस एक्ट के द्वारा बना था, तो आपको पता होना चाहिए रेग्युलेटिंग एक्ट 1773 में ऐसा प्रावधान किया गया था कि बंगाल का जो गवर्नर है उसको बंगाल का गवर्नर जनरल पद दिया जाए। और उस समय कौन थे, ये थे, देख सकते हो आप यहाँ पर वॉरेन हेस्टिंग्स, जिनको बनाया गया था पहला गवर्नर जनरल। तो ये साथियों आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। अगर इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं तो आशा करता हूं आपका गलत नहीं होना चाहिए। तो साथियों आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं मैं कि आपने इस वीडियो को अब तक देखा। अगर वीडियो आपको पसंद आया है तो साथियों अपने जो दूसरे भाई बहन जो तैयारी कर रहे हैं, चाहे किसी भी एग्जाम की हो, उन तक इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। और अगर आप चाहते हो कि नहीं मैंने ठीक तरीके से नहीं पढ़ाया है या कोई चीज़ सही तरीके से नहीं समझाई है, तो वो साथियों आप सुझाव ज़रूर दीजिए कमेंट बॉक्स में, ताकि हम आने वाले समय में उसमें सुधार कर सकें। और बाकी साथियों इंसान गलतियों का पुतला होता है और कमी कोई भी व्यक्ति इस दुनिया में अपने आप में पूर्ण नहीं है। यानी हम जो भी क्लास बता रहे हैं, आपको समझा रहे हैं या पढ़ा रहे हैं, तो इसमें ये ज़रूरी नहीं है कि आप सब कुछ यही मान लो कि बस ये पढ़ दिया तो सब कुछ हो जाएगा। नहीं, आपको इसके साथ हमारी जो करंट अफेयर की जो पीडीएफ आती है उसको रिवीजन करना होगा polity से संबंधित, और polity के ये जो वीडियो है इनकी भी जो पीडीएफ है उनको समय समय पर रिवीजन करते रहना होगा, क्योंकि साथियों जब तक आप रिवीजन नहीं करेंगे तब तक किसी भी एग्जाम में सफलता नहीं प्राप्त कर सकते। तो साथियों आशा करता हूँ आप सबको ये जो स्टडी मटेरियल मैंने जो श्रृंखला प्रारंभ की है इससे आप कुछ न कुछ फ़ायदा ज़रूर ले रहे होंगे। ऐसे साथियों अगर ये पूरी श्रृंखला जब आप देख लेंगे तो मैं वादे के साथ आपसे कहना चाहता हूं कि आपका भारत के संविधान से संबंधित किसी भी एग्जाम में अगर आप सम्मिलित होंगे तो वहाँ पर ये जितनी भी पुस्तकें मैंने आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ, ये Indian Polity से संबंधित अलग अलग सब्जेक्ट के है, history, polity, geography, economy, science, सब कुछ है, मैथ, रीजनिंग। तो इन सभी पुस्तक का अगर आपको पीडीएफ भी चाहिएगा तब भी मिल जाएगा, लेकिन इनका जो सार है, Indian Polity की जो पुस्तकें हैं उनका सार मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूं। और जो लेटेस्ट घटनाएं हैं उनको करंट अफेयर में कवर कर रहे हैं और इनसे संबंधित जो प्रैक्टिस के लिए आपको एमसीक्यूज प्रैक्टिस श्रृंखला प्रारंभ करेंगे बाद में, उसमें मिल जाएगा। तो साथियों आशा करता हूं कि आप सब इसी तरीके से अपनी मेहनत के साथ पढ़ते रहिए। अगले वीडियो में एक नए जोश, नई उम्मीद के साथ फिर मिलेंगे साथियों। तब तक धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।